नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम गौरीशंकर, मैं ex C B I sub inspector, presently working as income tax inspector. स्वागत है आपका। इस वीडियो में मैं आपको अपने SSC 2012 के इंटरव्यू के बारे में बताऊंगा, जिसके थ्रू मुझे सीबीआई में एसआई के पद पर मेरा सिलेक्शन हुआ था। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जो बच्चे SSC की प्रक्रिया से अनभिज्ञ हैं उनके लिए मैं बता दूं कि अब SSC में कोई इंटरव्यू कंडक्ट नहीं करवाया जाता। 2016 के बाद से टीयर थ्री का एक एग्ज़ाम SSC ने कंडक्ट करवाना शुरू किया है, जिसमें उनको ऐसे राइटिंग करना पड़ता है। अब मैं अपनी 2012 के इंटरव्यू की बात करता हूँ। SSC 2012 के इंटरव्यू को मेरे करियर में एक काली स्याही से लिखा जाना चाहिए। उस इंटरव्यू के जितना एम्बेरसिंग मोमेंट कभी मेरे जीवन में नहीं आया। मैं आपको बताता हूँ पूरी स्टोरी। जब SSC में इंटरव्यूज़ होते थे तो जो नोटिफिकेशन था उसमें भी यही लिखा रहता था कि आप अपने ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट्स को पूरी तरह कवर करके जाइए, क्योंकि आप ग्रेजुएशन के बाद उस एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे हैं तो जो इंटरव्यूअर है उसके पास आपकी इंटेलिजेंस को टेस्ट करने के लिए कोई और टॉपिक है नहीं। तो जनरली जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो या तो करंट अफेयर से पूछे जाएंगे या फिर आपके ग्रेजुएशन से। आ, मैंने ग्रेजुएशन किया है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में। I am B Tech in I T. Information technology computer science की छोटी बहन है। और जो इंटरव्यूअर्स होते हैं वो पुराने आई ए एस होते थे या फिर कोई पुराने, बहुत पुराने सीनियर ऑफिसर्स होते थे, जनरली रिटायर्ड होते थे। तो उन लोग के सामने हमको जाना पड़ता था। जब मैं वहाँ पर गया तो पैनल में तीन लोग थे। तो जब मैं इंटरव्यू के लिए गया तो सबसे पहले हमने प्लीजेंट्रीज एक्सचेंज की, I wish them good morning all. और पैनल में दो जेंट्स थे और एक लेडीज़ थी। धीरे धीरे we opened up. तो फिर उनका क्वेश्चन आया कि आपने ग्रेजुएशन किस स्ट्रीम में किया है। तो मैंने कहा madam I am B Tech in information technology. तो वो कह रहे कि what is that. तो मैंने कहा कि मैडम वो कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड रहता है। तो अब यहाँ पर एक मिसफॉर्चून समझ लीजिए या फिर ट्विस्ट ऑफ फेट समझ लीजिए कि जो पैनलिस्ट थे उनमें किसी को भी ये नहीं मालूम था कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में कौन-कौन से सब्जेक्ट रहते हैं या क्या क्वेश्चन उनसे पूछ सकते हैं। तो वो तीस सेकंड तक तो एक दूसरे को देखते रहे कि इनसे क्या पूछा। बट फिर वो पूछने लगे आपने फिजिक्स पढ़ी है क्या। तो मैंने कहा मैडम फिजिक्स तो मैंने नहीं पढ़ी है। तो कभी भी नहीं पढ़ी। मैंने कहा मैडम ट्वेल्थ में थोड़ी बहुत पढ़ी थी फिजिक्स। और बोले केमिस्ट्री। मैंने कहा मैडम सेम केमिस्ट्री भी मैंने ट्वेल्थ में थोड़ी बहुत पढ़ी थी। तो वो फिर मेरे से फिजिक्स और केमिस्ट्री के क्वेश्चंस पूछने लगे। अब चार साल पुरानी बात को आसानी से याद कर पाना बहुत मुश्किल होता है, और वो भी जब मैं फिजिक्स में कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था मेरा। तो सबसे पहले उन्होंने पूछा कि कूलाम्स लॉ बताइए। तो कूलाम्स लॉ मेरे को मोटा मोटी याद था, K Q one Q two divide by R square, उनके बीच में फोर्स रहता है, तो मैंने उतना बता दिया। मुझे ऐसा लग रहा था कि वो लोग ज़्यादा इंप्रेस नहीं है। फिर उसके बाद उन, उन्होंने न्यूक्लियर फिशन के बारे में पूछना शुरू किया, न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में मैं बोलता गया madam I don't know, I don't know, I am sorry. तो फिर उन्होंने कहा कि तो किस टॉपिक से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएं। तो मैंने कहा मैडम मैथ से पूछ लीजिए।
तो उन्होंने मैथ से फिर एक क्वेश्चन पूछा, एक उन्होंने पॉलीगन बना दिया और बोला कि इसका एरिया आप कैसे निकालोगे अगर इस पॉलीगन की सारी साइड्स आपको पता है। तो मैंने कहा मैडम ट्रायंगल से बड़े किसी भी पॉलीगन का एरिया का डायरेक्ट फार्मूला नहीं होता, हम उस पॉलीगन को अलग अलग ट्रायंगल्स में डिवाइड कर सकते हैं, फिर सेपरेटली हर ट्रायंगल का एरिया का फार्मूला लगा के उन चारों को ऐड कर लेते हैं। तो वो इस आंसर से सेटिस्फाइड हो गए। बट अभी मैं बता दूं ये सॉल्यूशन भी गलत है, ये इसका तरीका नहीं है, आप ऐसे ही जोड़कर उनका एरिया नहीं निकाल सकते। But they were satisfied at that time, ऐसा मेरे को लगा। और उसके बाद फिर वो पॉलिटिक्स की बात करने लगे। तो उस समय भारत के पूर्व प्रधानमंत्री एक थे श्री आई के गुजराल, उनका देहांत हुआ था सात या आठ दिन पहले ही। तो उन्होंने पूछा कि अभी कौन से फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की डेथ हुई है, तो तो I didn't know that at the time, मुझे नहीं पता था। तो मैंने कहा मैडम I am sorry. तो फिर वो और पॉलिटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछने लगे। मैं बोलता कि madam sorry I don't know. मैं उस समय इतना ज़्यादा वेल वर्स्ड नहीं था अपनी स्टडीज़ के इधर उधर वाले टॉपिक से, या मैं कहूँ कि मैं पॉलिटिक्स वगैरह में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रखता था, बहुत मेरी लिमिटेड रुचि थी और मैं बहुत एक तरह से संकीर्ण वातावरण में रहता था। तो वो मेरे लिए बड़ा एम्बेरसिंग मोमेंट होता जा रहा था और मेरे को ऐसा लग रहा था कि they were unhappy with me. फिर उनका एक सडनली क्वेश्चन आया कि तुमको ये पता है भारत का प्रधानमंत्री कौन है? तो जब मैंने सुना तो मुझे बड़ा धक्का सा लगा कि यार अब तो बेइज्जती डायरेक्ट मुंह पे हो रही है। बट मैंने कहा कि यस सर, श्री मनमोहन सिंह, ये 2012 की बात है। तो बोले कि नहीं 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 नहीं, हम ये नहीं पूछ रहे हैं, हम ये पूछ रहे हैं कि भारत का प्रधानमंत्री चुना कैसे जाता है। तो मुझे थोड़ा बहुत उसका इलेक्शन के बारे में पता था, प्रोसेस के बारे में, तो मैंने वो बता दिया। और कुल मिलाकर गाड़ी ऐसे ही डामाडोल डामाडोल टाइप से चलती रही और किसी भी मोमेंट पर मुझे ऐसा नहीं लगा कि they are impressed with me. Interview मेरा ऐसे ही सैड नोट पर एंड हो गया। और उन्होंने एक मुझे एवरेज मार्क्स दिए पचास। बाद में जब रिजल्ट आया तो मुझे पता चला उन्होंने मुझे फिफ्टी मार्क्स दिए हैं। एसएससी के इंटरव्यू में जो मार्किंग पैटर्न रहता था वो ये था कि आपका तीस number out of hundred appearance के हैं। अगर आप इंटरव्यू में अपीयर भी होते हैं तो आपको मिनिमम थर्टी मार्क्स तो दे दिए जाएंगे। और यदि आपका इंटरव्यू बेस्ट गया, that is topper, तो उसको नंबर मिलेंगे सत्तर या इकहत्तर। कभी भी मैंने दो बार इंटरव्यू दिया है एसएससी का और कभी भी किसी भी टॉपर को सत्तर से ज़्यादा नंबर नहीं मिले हैं और हमसे पहले के भी किसी भी टॉपर को सत्तर या इकहत्तर से ज़्यादा नंबर नहीं मिले हैं। अभी शायद टीयर थ्री में थोड़ा सा रिलैक्सेशन उन्होंने दिया, कई कई बच्चों को पचहत्तर या ज़्यादा नंबर भी मिल जाते हैं, बट 2016 के पहले जो इंटरव्यूज़ होते थे उनमें ऐसा नहीं था। जो टॉपर्स थे उनके भी सत्तर या इकहत्तर नंबर ही मिलते थे। तो मेरे को 2012 में सीबीआई वाले टाइम पर 50 नंबर दिए गए थे और जब मैं इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के लिए मैंने 2014 में इंटरव्यू दिया था तो उस समय मेरे को 62 मार्क्स दिए थे। मैं वो स्टोरी भी किसी और वीडियो में आपको सुनाऊंगा। और मेरे जो tier one plus tier two में स्कोर था वो 394.5 था, तो 394.5 प्लस 50 मार्क्स, तो मेरा 444.5 मार्क्स मेरा स्कोर आया था और उसके थ्रू मेरे को सीबीआई में सिलेक्शन मिल गया था। और मिनिमम जो कट ऑफ गई थी सीबीआई में सिलेक्शन के लिए वो गई थी 428। यहाँ पर मैंने एक मिस्टेक किया था, आ, मैं आपको बता देता हूँ। जब पोस्टिंग पहले फॉर्म भरने के टाइम पे ही हमसे ले लेते थे तो पोस्ट प्रेफरेंस के लिए मैंने सिर्फ पाँच पोस्ट भरी थी जिनको जो कि वाइडली नोन रहती हैं, जैसे कि income tax assistant in IB और assistant in CVC, assistant in railway, और पांचवी मेरी चॉइस थी CBI, sub inspector in CBI. और मैंने सिर्फ तीन स्टेट भरे थे, यूपी, दिल्ली एंड पंजाब। तो इसीलिए मुझे ये चार जो टॉप की पोस्ट थी वो इन तीनों स्टेट में नहीं मिली। तो ये मेरा गुड लक था कि मेरे को पांचवी पोस्ट सीबीआई की मिल गई। अगर मेरे को ये पोस्ट नहीं मिलती तो वो मेरे को आगे किसी भी और पोस्ट के लिए कंसिडर नहीं करते। तो ये मेरा बहुत गुड लक था कि मैं बच गया, अदरवाइज़ वो मेरे को जॉब नहीं मिलती। तो आप ऐसी गलती कभी ना करें, जब भी आप इसका फॉर्म भरें या जब भी आप इसकी प्रेफरेंसेस भरें तो आप सारी की सारी पोस्ट भरिए और सारे के सारे स्टेट्स भरिए। चलिए दोस्तों, I hope आपको मेरे एम्बेरसिंग इंटरव्यू की स्टोरी सुन के शायद थोड़ा सा फील गुड हुआ हो। और आगे मैं आपको अपने इनकम टैक्स इंस्पेक्टर वाले इंटरव्यू के बारे में भी बताऊंगा। चलिए फिर मैं आपके साथ मिलूंगा एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।